सो ही गाइस, bharwa Achari Karela बनाने के लिए सबसे पहले मैंने करेले लिए हैं। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, मैंने करेलों को अच्छे से धो लिया था। धोने के बाद इसी तरह से इन्हें पील कर लेंगे। आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर मैं पीलर की हेल्प से इसे छील रही हूँ। आप चाहें तो इसे चाकू की हेल्प से भी छील सकते हैं। सारे करेलों को हम इसी तरह से ही छील लेंगे। देख रहे हैं ना आप, सारे करेले छीलने के बाद हमें एक बार इनको फिर से वॉश करना है। वॉश करने के बाद हमें इस पर एक कट लगाना है। बीच से एक कट लगाएँगे और इन्हें दोनों अंगूठों से इस तरह से खोलेंगे। देख रहे हैं ना आप, इसी तरह से आपको खोल लेना है। खोलने के बाद हमें इसे स्क्रैच नहीं करना है। देखिए इस तरह से आपको अंगूठा फंसाना है और फंसाते हुए उसे आगे की तरफ पुल करना है। देखिए बीज एकदम से आराम से निकल आते हैं। ये देखिए अंगूठा ऐसे फंसाइएगा, फंसाने के बाद इसे आगे की तरफ धकेलना है। कई बार क्या करते हैं ना, हम लोग इसे स्क्रैच करते हैं, जैसे कि हम खुजली करते हैं ना, उसी तरह से हम स्क्रैच करते हैं करेलों में। तो उससे क्या होता है कि जो करेले का बीज है या करेले की स्किन है वो हमारे अंगूठे के नखून में फंस जाती है और वो बहुत ज़्यादा दुख करती है और कम से कम एक हफ्ते तक वो दर्द नहीं जाता है। तो इसका ध्यान रखिएगा, आपको ऐसे नहीं छीलना है। अभी देखिए दूसरा वाला करेला हमने खोला है, इसके अंदर आप देख रहे हैं ना, ये जो लाल वाले बीज हैं इनका हमें यूज़ नहीं करना है। इनको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये पक चुके हैं, इनसे टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो आप इसे चम्मच की हेल्प से भी ऐसे निकाल सकते हैं। आप देख रहे हैं ना, करेले के बीज आप नखून से ना निकाले, अंगूठे से ना निकाले, इस तरह से चम्मच से भी निकाल सकते हैं। देखिए इसी तरह से सारे करेलों को साफ़ कर लेना है। करेले हमने साफ़ कर लिए हैं, बीज इनमें से निकाल लिए हैं। लाल वाले बीजों को हटा देंगे और जो ये वाले बीज है ना, इन्हीं को ही हमें यूज़ करना है। अब हमने यहाँ पर दो प्याज ली है और अब ये जो करेले हैं इनको भाप लगाएँगे। तो स्टीम कैसे लगानी है, तो यहाँ पर मेरे पास एक पतीला था, उसके अंदर मैंने रख लिया है स्टीमर वाली जाली। उन जाली के ऊपर मैंने करेले रख दिए हैं। तकरीबन आधा कप पानी लिया है मैंने और तकरीबन दो मिनट के लिए ही इन्हें भाप लगाएँगे, इससे ज़्यादा नहीं लगाएँगे और इन्हें उबाल नहीं रहे हैं, इन्हें हम भाप ही लगा रहे हैं। अब ये जो बीज हैं इनको हम दरदरा पीस लेंगे मिक्सी जार में डालकर। अब यहाँ पर एक ले रहे हैं पैन और पैन में डालेंगे तकरीबन 30 एम एल के आसपास ऑयल, 30-40 आप ले सकते हैं, इतना ही ऑयल लगाएँगे अभी हम। अब यहाँ पर जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, ऑयल गर्म होने पर हम इसमें डाल देंगे हींग। अब ये देखिए, हींग जब भी हम करेले की सब्जी में डालेंगे या किसी भी सब्जी में डालेंगे तो उस सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हींग का, तो इसीलिए हमें हींग को ज़रूर डालना चाहिए सब्जी में और ये डाइजेशन में भी हेल्प करती है। तो हींग हमारी अच्छे से पक गई है, खुशबू आने लगी है। अब हमने जो प्याज लिए थे उन्हें बारीक चॉप कर लिया था। जब हमारी प्याज का कलर चेंज होना शुरू हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर अदरक और लहसुन का पेस्ट। तकरीबन दो मिनट तक इसी तरह से हम इसे मीडियम आंच पर पकाएँगे। देख रहे हैं ना, इसी तरह से हमें पकाना है। अब जब तक हमारी प्याज अच्छे से भुन रही है तब तक हम देख लेते हैं करेलों।
सो आप देख रहे हैं जो करेले हैं हमारे पक चुके हैं, तकरीबन ये 50 प्रतिशत पक चुके हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। अब देख रहे हैं करेले कितने सॉफ्ट हो गए हैं। अभी थोड़ा गर्म है तो टच नहीं किया जा रहा है, थोड़ी देर इसे ठंडा होने देंगे तभी इसे टच करेंगे। तो मैं रख देती हूँ इसे साइड में और देख लेते हैं हमारे प्याज को। तो आप देख रहे हैं प्याज का कलर कितना अच्छा हो गया है, गोल्डन ब्राउन इनका कलर हो गया है, कितना अच्छे से ये दिख रही हैं प्याज। इतनी ही हमें ये प्याज पकानी है। अब इसमें हम डाल देंगे करेले के बीज, जो करेलों का गुद्दा जो हमने निकाल के रखा था, इसे हमने मिक्सी में दरदरा पीस लिया है। अब इसे डाल देंगे अपने प्याज के इस मिक्सचर में और अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, इसे भी हमें चलाते हुए तकरीबन दो से तीन मिनट तक पकाना है। देखिए, बहुत अच्छे से ये पानी जो है इसका जल जाएगा बीजों का। जो करेले के बीज है एकदम से सूख जाएँगे, बिल्कुल अच्छा फ्लेवर आएगा। तब हम इसमें डालेंगे अचारी मसाला। तकरीबन दो चम्मच के आसपास यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अचार का मसाला। इससे जो है ना ये वाले करेले जो है ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आपको कुछ नहीं डालना है। अगर आपके पास घर में अचार का मसाला है तो वो डाल लीजिए, वरना आप मार्केट से भी खरीद सकते हैं या घर पे अचार का मसाला बना के भी आप इसमें डाल सकते हैं। ये देखिए, अच्छे से इसे मिक्स करना है, बहुत अच्छे से इसे पकाना है। जब ये मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएँगे और ये ड्राई हो जाएगा मसाला, तब तक हमें इसे इसी तरह से चलाते हुए पकाना है। आप देख रहे हैं जो मसाला है एकदम से सूखा सूखा सा हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाला डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल सूखा सूखा सा हमारा ये मसाला बन गया है। इतना ही आपको इस मसाले को पका लेना है। अब ये मसाला हमारा पक के तैयार हो गया है। अब इसे ठंडा कर लेते हैं और सभी करेलों में इन्हें भर लेना है। ये देखिए, चम्मच की हेल्प से हम करेलों के बीच में सभी मसालों को भर लेंगे। इसी तरह से आपको सारे करेले भर लेने हैं। आप चाहें तो इसे ज़्यादा भर सकते हैं या चाहें तो इसे थोड़े-थोड़े भर के भी इसे बंद कर सकते हैं। देख रहे हैं ना, हमने इसी तरह से सारे करेले भर लेने हैं। अब यहाँ पर एक धागा ले रही हूँ मैं। ध्यान रखिए, जब भी आप धागा ले रहे हैं करेलों को बांधने के लिए तो वो सूती धागा लीजिए। सूती धागे से क्या होता है ना कि जब आप इसे फ्राई करेंगे, सेलो फ्राई करेंगे तो धागा जलेगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए, सभी करेले आपको इसी तरह से बांध लेने हैं। धागे को अच्छे से करेले पे लपेट लेना है और सिक्योर करेंगे हम इस तरह से एक नॉट लगाएँगे। ये देखिए, सारे करेले हमने बांध लिए हैं। अब एक कढ़ाई ले रहे हैं, कढ़ाई में ले रहे हैं तकरीबन 30 एम एल के आसपास तेल। और तेल डालने के बाद हम एक एक करके सारे करेले अपने इसमें डाल देंगे। ये देखिए, सारे करेले हमें तेल में डाल देने हैं। और आपको पता है जो करेले हैं हमारे आधे पक चुके हैं और बस 50% ही हमें इस तेल में पकाने हैं। तो हम इसे जब करेले हमारे एक साइड से अच्छे से पक जाएँगे तब हम उन्हें पलट के दूसरी साइड से भी पका लेंगे।
ये देख रहे हैं ना, एक तरफ़ से हमारे करेलों में ब्राउन कलर आ गया है। हम पलट के इसे अच्छे से चारों तरफ़ से पलट पलट के इसे पका लेंगे। अभी देखिए, तकरीबन चार से पाँच मिनट में हमारे ये करेले बन गए हैं। अब इन्हें निकाल लेते हैं। आप चाहें तो सर्विंग से पहले धागा हटा लीजिए या चाहें तो आप जब सर्व कर रहे हैं तब इसका धागा हटा के खा सकते हैं। तो ये करेले खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इनमें बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं होती है। बहुत ही आसान तरीके से बन जाते हैं। आपको ज़्यादा मसाले के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस अचारी मसाला आपके पास होना चाहिए, आप डाल के इसे बना सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना न भूलिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर लाती रहती हूँ इसी तरह से इजी इजी और सिंपल सी रेसिपीज़ जो कि आप लोगों का समय भी बचाती है और पैसा भी। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, अपना ध्यान रखिए।